नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों 40 पॉलिटी के एमसीक्यू हैं, चेक करिए आपसे कितने प्रश्न सही होते हैं। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपको रेगुलरली प्रैक्टिस करवाते रहते हैं gk, साइंस और करंट अफेयर्स की। तो पहला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, निम्न में से किस उपरा किस उपराष्ट्रपति की मृत्यु पद पर आसीन रहते हुए हुई थी? ऑप्शन है कृष्णाकांत, जीएस पाठक जी, बीडी जत्ती जी या फिर मोहम्मद हिदायतुल्ला जी। तो सही आंसर इसमें option number A, Krishnakant ji की मृत्यु उपराष्ट्रपति पद पर रहते हुए हुई थी। ठीक है, अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर दो, राष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ कौन दिलवाता है? चार ऑप्शन आपके हैं, मुख्य न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, महाधिवक्ता या फिर अटॉर्नी जनरल। क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति को मुख्य न्यायाधीश पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। अगला प्रश्न, संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक कब कानून बन जाता है? संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक कब कानून बन जाता है? तो सही आंसर है राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद। ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद संसद द्वारा पारित कोई भी विधेयक कानून बन जाता है। क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं, इनमें से किस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय या आत्मा कहा था? बताइए क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक उपचार का अधिकार। संवैधानिक उपचार का अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान का हृदय और आत्मा कहा था। अगला प्रश्न ये लीजिए, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती Raj vyavastha को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? बताइए। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती Raj vyavastha को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर छह देख लेते हैं, लिखित संविधान की अवधारणा सबसे पहले किस देश ने पेश की थी? तो लिखित संविधान की अवधारणा सबसे पहले फ्रांस ने, ऑप्शन नंबर बी सही है, फ्रांस ने पेश की थी। अगला प्रश्न, भारत में वित्त आयोग का गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो वित्त आयोग का गठन अनुच्छेद 280, ऑप्शन नंबर बी सही है, 280 में वर्णित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मौलिक अधिकारों में संशोधन करने का किसको हक है या कौन सक्षम है? तो मौलिक अधिकारों में संशोधन संसद कर सकती है, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा।
भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है, बताइए। तो अनुच्छेद 40, ऑप्शन नंबर सी सही है। अनुच्छेद 40 भारतीय संविधान में राज्य सरकार को ग्राम पंचायत के गठन का निर्देश देता है। अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 10, निम्न में से राज्यों से लोकसभा में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो राज्यों से लोकसभा में 530 सदस्य जा सकते हैं, ठीक है। प्रश्न नंबर 11, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकसभा का सर्वाधिक बड़ा निर्वाचन क्षेत्र है? बड़े की बात हो रही है तो लद्दाख जो है, लद्दाख लोकसभा में एक सर्वाधिक बड़ा निर्वाचन क्षेत्र है लद्दाख, याद रखिएगा। अब जो है केंद्र शासित प्रदेश भी बन गया है, ठीक है। आपको ये बताना है कि कौन सी धारा हटा के लद्दाख को जम्मू कश्मीर से अलग किया गया, कौन सी धारा थी वहां पर। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार को किस देश के संविधान से लिया गया है, बताइए। तो हमारे जो मौलिक अधिकार हैं वो अमेरिका से लिए गए हैं, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है, ठीक है, अमेरिका से। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होगी यदि वह राज्यसभा का सदस्य है, तो बताइए। कोई राज्यसभा का सदस्य है और वो भारत का प्रधानमंत्री बनना चाहे तो न्यूनतम आयु क्या होगी? तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर 30 सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रपति पर महाभियोग किस आधार पर लगाया जा सकता है, बताइए। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग केवल एक कारण से लगाया जाता है, इनमें से जो दिए हुए हैं, संविधान के अतिक्रमण करने पर। संविधान का यदि अतिक्रमण कर ले कोई भी राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी, तो महाभियोग की महाभियोग लगाया जा सकता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, भारतीय राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने सदस्यों को मनोनीत किया गया है या किया जा सकता है, बताएं। तो दो लोग हो सकते हैं, ठीक है, दो लोग हो सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में से राज्यपाल अपना त्यागपत्र किसे सौंपता है, बताइए। तो राज्यपाल अपना त्यागपत्र ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रपति को सौंपता है, याद रखना, ठीक है। कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? तो राज्य में कौन करेगा? तो विधान, विधान सभी अध्यक्ष, विधानसभा के अध्यक्ष जो रहेंगे वो करेंगे कि धन विधेयक है या नहीं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। अगला प्रश्न अठारहवां, किसी विधान परिषद की सदस्य संख्या उस राज्य की विधानसभा सदस्यों की संख्या के कितने से अधिक नहीं हो सकती? तो यदि दो तिहाई से अधिक हो गई, दो तिहाई, माफ कीजिएगा, इसका आंसर होगा एक तिहाई, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती, एक बटे तीन, ठीक है, एक तिहाई से अधिक नहीं हो सकती। अगला, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश से संविधान में लिया गया है? तो क्या हो जाएगा सही आंसर? इसका सही आंसर है option number B, Ireland. Ireland से लिया गया। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से योजना आयोग का प्रतिस्थापना किससे हुआ है? तो योजना आयोग का प्रतिस्थापना जो हुई है नीति आयोग से हुई है। आपको पता है पहले क्या नाम था? नीति आयोग नाम था, ए, पहले योजना आयोग, नीति आयोग, ठीक है। और इसका अध्यक्ष कौन होता है? तो पीएम होता है, प्रधानमंत्री होता है अध्यक्ष, नीति आयोग या योजना आयोग का अध्यक्ष। निम्नलिखित में से भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य कौन सा था? तो सबसे पहले भाषा के आधार पर आंध्र प्रदेश बना था, आंध्र प्रदेश, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन किसी राज्य का क्षेत्र घटा या बढ़ा सकता है? तो राज्य को बढ़ाना घटाना किसके हाथ में होता है भाई? तो सभी जो अपनी संसद होती है संसद कर सकता है। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। तेईसवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से संघीय न्यायपालिका का उल्लेख किस भाग में है? तो भैया संघीय न्यायपालिका का उल्लेख भाग पांच में है, ठीक है, भाग पांच, दो दो बार लिखा है बी और सी में, भाग पांच में है, ठीक है, याद रखना। अगला प्रश्न क्या है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार option number B, B N Rao थे। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, भारत के विभाजन के बाद संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? जब भारत विभाजित हुआ था तो 299 थी। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ये लीजिए, यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों देश से बाहर हों तो उस स्थिति में कार्यभार कौन करता है भाई? तो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन लोक लेखा समिति के, निम्नलिखित में से लोक लेखा समिति के कितने सदस्य होते हैं बताइए? तो लोक लेखा समिति में टोटल 22 सदस्य होते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किसी विधानसभा में कोई धन विधेयक कि, किसकी अनुमति के बिना नहीं प्रस्तुत हो सकता है या प्रस्तुत नहीं हो सकता है? तो सही आंसर है राज्यपाल के बिना भैया कोई भी धन विधेयक प्रस्तुत नहीं हो सकता, याद रखना, ठीक है। प्रस्तुत करना है तो राज्यपाल का आपको परमिशन लेना पड़ेगा। निम्न में से मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए कौन सक्षम है? तो भैया कौन कर सकता है मौलिक अधिकारों में संशोधन? तो संसद कर सकती है, संसद, बताया था थोड़ी देर पहले। संविधान के प्रथम अनुच्छेद के अनुसार भारत है, क्या है भैया भारत? तो भारत है राज्यों का संघ है, राज्यों का संघ, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर। निम्नलिखित में से कैबिनेट समिति का क्या अर्थ है बताइए? तो कैबिनेट समिति का क्या अर्थ होता है? एक अतिरिक्त संवैधानिक संस्था, ठीक है, एक अतिरिक्त संवैधानिक संस्था, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान की कोई विशेषता नहीं है? इनमें से क्या नहीं है विशेषता? तो दोहरी नागरिकता, ऑप्शन नंबर बी हमारे संविधान की विशेषता नहीं है, हमारे यहाँ दोहरी नागरिकता नहीं चलती, एकल नागरिकता है भारत में। राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों को निकालने के लिए कौन जिम्मेदार है?
तो केवल केवल और केवल राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा। राज्य विधानसभा द्वारा पारित एक साधारण विधेयक अधिकतम अवधि के लिए विधान परिषद द्वारा विलंबित हो सकता है। कितनी देर तक के लिए एक साधारण विधेयक को विलंबित कर सकते हैं? तो चार महीने तक भैया लटका सकते हैं, याद रखना, चार महीने तक लटक सकता है साधारण विधेयक। सामूहिक ज़िम्मेदारी से मंत्री परिषद सामूहिक रूप से जिम्मेदार है। बताइए, सामूहिक ज़िम्मेदारी से मंत्रिपरिषद किस चीज़ के लिए सामूहिक रूप से जिम्मेदार है? तो लोकसभा के लिए, लोकसभा के लिए जिम्मेदार है। अगला क्वेश्चन, निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? सभी को पता है कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी। नीलम संजीव रेड्डी जी निर्विरोध निर्विरोध चुने गए थे, ठीक है, सर्वसम्मति से। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार के लिए कितना समय मिलता है भैया? तो कितना समय मिलता है? दो सप्ताह मिलते हैं राष्ट्रपति उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार के लिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक वह मूल आधारिका है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ था? तो क्या है भैया? भारत भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, याद रखना, ठीक है, भारत शासन अधिनियम 1935, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। तो ये हो गए हमारे कितने क्वेश्चन टोटल? 40 क्वेश्चन, ठीक है। संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है? तो चतुर्थ भाग। ये 40 क्वेश्चन हो गए। क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके बताइएगा, और अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।